इसे कली काल कहा जाता था, क्योंकि लोग एक दूसरे के साथ भयानक चीजें करते थे किस युग में आप हैं, तै करेगा कि आपका इथर शरीर कितना है लोग अभी भी यही कह रहे हैं कि ये कली युग है, कली युग है क्रिश्ण ने कहा था कि ये कल्यूग है लेकिन हम अगला कदम कैसे लेते हैं ये अगली पीडियां कैसे जीती हैं इसे हम ही तै करते हैं तो ये सारी बात चल रही है कम से कम न्यूस चैनलों पर तो कि ये कल्यूग है कल्यूग क्योंकि क्रिश्ण ने कहा था कि ये कल्यूग है कब कहा था? 5124 साल पहले तो तब से कली का संपूर्ण पहलू जो 2592 साल तक चलता है खत्म हो चुका है और द्वापर भी 2592 साल का है जो की 2082 के आसपास समाप्थ हो जाएगा इसका मतलब है कि और 58 साल 58 साल लगभग 60 साल अगर आप 60 साल और जीते हैं तो आप त्रेता यूग देखेंगे इसका मतलब ये नहीं है कि एक दिन अचानक ये त्रेता बन जाएगा देखें, जब हम सर्दी कहते हैं तो इसका मतलब ये नहीं है कि अचानक एक दिन सर्दी आ गई, आहिस्ता आती है, गर्मी है, ऐसा नहीं है कि एक दिन अचानक गर्मी आ गई, ये धीरे-धीरे होता है, तो जिसे आप युग कह रहें, वो एक तरह से एक अधिक विशाल मौसम है, मौसमों का एक बड़ा दौर है, मौसमों में, सर्दियों में, पेड़ एक तरह से होते हैं, जानवर एक तरह से होते हैं, वसंत में वो दूसरी तरह से होते हैं, गर्मियों में और अलग तरह से होते हैं, इसी तरह इस धर्ती पर जीवन इन अलग-अलग युगों में अलग-अलग तरह से होगा, क्योंक देखिए हमारे पास जो पाँच शरीर या शरीर की पाँच परते हैं विशेश रूप से इंसानों के संदर्ब में भौतिक शरीर अन्नमाईकोश है मानसिक शरीर मनोमाईकोश है पूर्जा शरीर प्राणमाईकोश है और विज्ञानमाई कोश या इथरिक शरीर होता है सवाल हमेशा ये होता है कि आपके पास कितना अन्नमाई कोश है या आपका अन्नमाई कोश कितना प्रबल है या आपका मनुमाई कोश कितना प्रबल है या आपका इथर या विज्ञान मैकोश कितना प्रबल है उसके मुताबिक ये काम करेगा तो ये मौसम एक तरह से इसे तै करते हैं आप देख सकते हैं कि इन चार मौसमों में पूरे देश में यहां 11 डिगरी अक्षांश पर शायद आप इस पर इतना गौर ना कर पाएं लेकिन ये मौजूद है क्योंकि लोगों ने इस पर गौर किया है इसलिए तमिल नाडु में मारगली और माग मौसम होता है और आप जानते हैं देश भर में कई दूसरे हर कोई उस महीने को कम उटसाह वाला महीना जानता है और इसलिए तब लोग खुद को उननत करने के लिए चीज़ें करते हैं लेकिन अगर आप सम्शी तोषन देशों में जाते हैं तो सर्दियों की स्थिती और वसंत की स्थिती के बीच काफी अंतर होता है अभूत पूर्व अंतर आप विश्वास नहीं कर पाएंगे कि आप उसी दुनिया में हैं अगर आप सर्दियों में जाते हैं तो जैसे हर चीज सब कुछ ऐसा लगता है जैसे दुनिया खत्म होने जा रही है वसंत आता है तो बूम हर चीज वापस खिल जाती है लेकिन मनुष्य के संदर्व में आपका भौतिक शरीर प्रमुक है या मानसिक शरीर प्रमुक है उर्जा शरीर प्रमुक है या इथरिक शरीर प्रमुक है ये उस पर निर्भर करता है जहां ये नियमित वार्षिक चक्र भी कुछ हद तक इन्हें तै करते हैं लेकिन सूपर साइकल बहुत कुछ तै करती है। किस युग में आप हैं, तै करेगा कि आपका इथर शरीर कितना है। इसका मतलब ये नहीं है कि ये पूरी तरह से निर्नायक है। ये सब कुछ नहीं है, बस इसका प्रभाव होता है। आप किसी भी युग में होकर शांदार हो सकते हैं और आप किसी भी युग में होकर एक जहमिला हो सकते हैं। इस सब कई अनुभव आपके अच्छे या बुरे होने का सवाल नहीं है। या आप लोग कहते फिरते हैं, देखिए, जिस पर आप किसी चीज के बारे में पूर्वा ग्रह रखते हैं, तो कोई व्यक्ति पापी बन जाता है, और कोई व्यक्ति संत बन जाता है. ये कैसे होता है, आप कुछ मूले निर्धारित करते हैं, अगर कोई उस पर खरा नहीं उतर पाता, तो वो पापी है, अगर कोई उस पर खरा उतरता है, तो वो संत है, लेकिन ये मूले अलग-अलग जगाहों में, युगों में, समय समय पर बदलते रहते हैं, ये बदल रहे ह वो महतुपून नहीं है महतुपून बात ये है कि हम समझते हैं कि जब हम यहाँ है तो हम जो हैं, हम अपने भीतर जो कर रहे हैं हम उसका परिणाम है अब सवाल बस इतना है कि हम अपने भीतर जो कर रहे हैं वो जागरूकता में हो रहा है या बेहोशी में अगर हम जागरूकता में कर रहे हैं तो परिणाम वैसा ही होगा जैसा हम चाहते हैं अगर बेहोशी में कर रहे हैं तो परिणाम random या बेतरतीब होगा और random परिणाम बहुत दर्दनाक हो सकता है परिशानी भरा कभी-कभी आपके लिए ज्यादतर समय दूसरों के लिए अलो अगर आप पागलों की तरह बरताव करने लगें तो आप बेशक परिशान होंगे लेकिन आपको ज्यादा ध्यान मिल सकता है लेकिन दूसरों को बहुत तकलीफ होती है आपके आसपास के लोगों को तो ये पहलू सब कुछ तय नहीं करते लेकिन ये एक आम प्रभाव है तो कलीफ के दौरान जो 2000 से अधिक साल पहले खत्म हो चुका है इसे कली काल कहा जाता था क्योंकि लोग एक दूसरे के साथ भयानक चीजें करते थे उसमें न केवल भयानक चीजें की गई उन्होंने इसे बड़े पैमाने पर किया इसका मतलब ये नहीं है कि हमने दौपर युग में भयानक चीजें नहीं की हमने भी की लेकिन फिर भी वो सामान्य नहीं है कम से कम हम जानते हैं कि वो गलत है यही बड़ा अंतर है अगर आप कुछ भायानक कर रहे हैं तो कम से कम आप जानते हैं कि यह नहीं करना चाहिए अगर आपको लगता है कि यह सही चीज है तब यह अलग मामला है क्योंकि फिर सुधार की कोई गुंजाईश ही नहीं है वो दुनिया का तरीका बन जाएगा जो जैसा कि अतीत में था कई कई चीजें जो हमें मनुष्य के कर सकने के लिए असंभव लगती थी आम तोर पर अतीत में की गई और उन्हें सही काम के रूप में सुईकार किया गया तो हमें इसका इंतजार नहीं करना है देखिए इसने इंतजार नहीं किया अभी गर्मी नहीं आई है लेकिन ये हमें पहले से ही पसीना दे रही है क्यों ना हम भी समय के एक कदम आगे रहें तो इसलिए ये बहुत महत्वपून है पिछली पीडियों ने किसी चीज के लिए नीव रखी है या नहीं वो तै करता है कि अगली पीड़ी कितना निर्मान करेगी है ना ये घर के लिए लागू होता है ये राश्टर के लिए लागू होता है ये आपकी चेतना के लिए लागू होता है लोगों ने कितनी नीव बनाई है वो तय करेगा कि आने वाली पीडियां कितना करेंगी तो समय के लिहाद से हम यहाँ पर हैं हो सकता है कि हम उश शांदार महल को न देख पाएं जो इसके उपर बनाया जाएगा लेकिन कम से कम आपने नीव तो बनाई और उसका आनंद भी लिया छोटा समयल जिसकी हम कई तरह से शुरुवात कर रहे हैं बहुत सारे लोग प्रचार करते रहते हैं जीवन दिन बदिन बत्तर होता जा रहा है दिन बदिन बत्तर होता जा रहा है लेकिन कृपया इस चीज़ पर गौर करें 500 साल पहले लोग यहां कैसे रहते थे आज हम कैसे रह रहे हैं क्या हर चीज़ बहतर नहीं है हर खास तोर पर महिलाएं आपको जोर से हां कहना होगा क्योंकि इस धर्ती पर महिलाओं के लिए जीवन कभी भी इतना अच्छा नहीं रहे पूरी दुनिया में तो हम अगला कदम कैसे उठाते हैं वो हमारे हाथ में हम इस तरह इसलिए हैं क्योंकि किसी ने कुछ बुनियाद बनाई है तो हम इस थान पर आए हैं लेकिन हम अगला कदम कैसे बनाते हैं यह अगली प्रीडियां कैसे जीती हैं ये हमारे द्वारा तैह होता है तो ऐसे समय में जब मैं कहता हूँ ऐसे समय में जब हम एक यूग से दूसरे यूग में जा रहे हैं जब मौसम सर्दी से वसंत में बदल रहा हो तो हमें खिलने के लिए तयार रहना चाहिए कई मायनों में हम जिस दवर में हैं वो बहुत महतोपून है क्योंकि शायद मैं इसे नहीं देख पाऊंगा, मैं इसे नहीं देखूंगा लेकिन आप में से कई युवा लोग इसे देखेंगे कि हम द्वापर्यूग से त्रेता यूग में जा रहे हैं कर दो कर दो